सहाब कासी राम के मरण दिन पर आज उनके अनुयाईयों ने उनको फिर अच्छी तरह से मारा लोग कहेंगे आज तो उनका जुनन दिन है ये मरण दिन क्यों बोल रहे हैं मरण दिन तो अक्टुवर में आता है पर ये मरण दिन ही है और मारने वाले सहाब कासी राम के चेले हैं अनुयाई है जो नाम उनका लेते हैं फूल माला उनकी चड़ाते हैं और उनकी पीठ में चाकू गुशर देते हैं बलकर अब तो सीने में मार रहें ये कहने को किसी की हिम्मत नहीं है समर्संग के अलावा या समर्संगियों के अलावा क्योंकि जितने भी लोग हैं वो सब सहाब काशीराम जी के दलाल है सब दलाल है एक भी आदमी ऐसा नहीं है जो उनके नाम पर दलाली नहीं कर रहा हो बहुत अच्छी तरह से मुझे याद है कि मद्धे प्रदेश से एक लड़का आया उसने कई पढ़ लिया होगा समझ लिया होगा उसके पिताजी ने साहब साही के साथ में काम बाम किया तो कहता है हमने साहाब कासी रामजी से पेड़ना ली है अब हम शादी कर लिया हमने पर बच्चा पैदा नहीं करेंगे अब हम काम करेंगे और हम पूरी जिन्दगी साहाब कासी रामजी का काम करेंगे इसलिए हमने 15 मार्श को ये संग्ठन और ये काम करने का सोचा है पढ़ लिया है मैंने उससे कहा रहे भाई साहाब ने तो साधी नहीं की चल तुने साधी कर ली पर साधी करने ना करने का इतना अभीमान मत कर साहाब कासी राम जी ने जो किया है उन्होंने जो किया सब को इखटा करने का काम किया तू तो अलग संग्ठन बना रहा है बुरा लग गया उसको आज सबने फूल माला चलाएं किसी ने कहा जै कासी राम जी उसका संग्ठन अलग किसी ने कहा मैं एक नई राजनितिक पार्टी बनाता हूं उसका अधी वेशन लगाऊंगा फिक्की अर्टॉरियम में दो-, ड़ाई जार आदमी आएंगे उसकी पार्टी अलग किसी ने लखनों में चलाए उसकी पार्टी अलग किसी ने अपने संग्ठं में चलाए उसकी पार्टी अलग कोई payback to society में चला रहा है उसका payback to society अलग हर आदमी अलग अलग हर आदमी अलग है कैसे चेले क्या सीखा चेल चेलोने दलाली के अलावा चेले कुछ नहीं कर रहे है आज emergency का time है आपात का time है सबको पता है के सर के उपर मौत खड़ी है साहब कासी राम जी को माला और फूलों से भर दिया पर बात किसे नहीं मानी यही होता है महापुरसो के साथ महापुरसो की जमापुजी जो पूरी जिंदगी उन्होंने कमाई होती है उनके चेले आपस में ऐसे बाढ़ते हैं जैसे कोई जाजात की हीटे बाढ़ता है जैसे मिनार की हीटे सब अपनी अपनी हीटे निकालने में लगे पड़े हैं सारी मिनार जो बनाई ही वो सब खंड़त कर दी और उपर से तुर्णा यह के हम साहब कासी राम जी का जरंदिन मना रहे हैं हम साहब कासी राम जी के चेले हैं पर कैसे चेले हो जिस आदमी ने प्रण लिया कि वो घर बापिस नी जाएगा जिस आदमी ने प्रण लिया कि अब सारा समाज उसका घर है जिस आदमी ने प्रण लिया कि अब उसका कोई रिजदार नहीं जो रिजदार उसका समाज है जिस आदमी ने प्रण लिया कि वो समाज को एक करके मानेगा उसकी आंख बंद होने से पहले टुकड़े कर दिये समाज के उसके टुकड़े कर दिये और उपर से धमंड ये कि हम साहब कासी राम जी का मिसन चला रहे हैं हम साहब कासी राम जी की माला चला रहे हम साहब कासी राम ज इस बात को कोई नहीं कहता सारे के सारे मिठी मिठी बात हैं मिठी मिठी गुगली और एक दूसरे को देखते हैं और कहते नहीं क्यों तुम अलग लग शड़ा रहे हो माला भाई किसने अधिकार दिया क्या साहब कासी नाम जी तुम्हारी प्रॉपर्टी है उनके विचार प्रॉटू खिचवाते और भेशते हो वाटसेप पे और यूटूब पे तुमको शरम नहीं आती तुमको एक बार भी समझ में आता कि साहब कासी नाम के आगे तुम नाटक जो कर रहे हो दिखाई नहीं देता के लोगों को हर एक बंदे को पता है हर एक जानता है तुमको कासी नाम जी उस दिन नहीं मरे जिए दिन उनकी डैथ होई वो अपने जरम दिन पर मरते हैं जब जरम दिन पर उनके अनुयाई उनके विरुद एक दूसरे के विरुद खड़े हो जाते हैं और नाम उनका ले जेते हैं ऐसे ठीक बावा साब के जरम दिन पर होता है ऐसे ठ पहान, आदमी की विचाधरा और उसके पेट में तलबारे घुषती हैं। पर इस बात को कोई कहने को त्यार नहीं, इस बात कोई समझने को त्यार नहीं। समर संग ये बात कहता है, इसलिए समर संग नाटक नहीं करता, इसलिए समर संग के लोग जानते हैं कि फूल मला शलाने से कुछ नहीं होता, इसलिए वो इखटा करने में काम में लग रहते हैं, दिन राद दिन राद एक दूसरे को इखटा करते हैं, लोगों के हाथ पर जोड करते हैं नीचे बैठके बात करते हैं क्योंकि पत्थर जितना भारी होता है उतना नीचे बैठता है और यह बुलबुले हैं सारे के सारे जो गुबारी तरह उपर उचलते रहते हैं पर समय बड़ा खराब है इसलिए समरसंग के लोगों को हाथ जोड़के नीचे बैठके पत निकालो, उनको टुक्डे टुक्डे मत करो, ये कहना बंद करो, कि हम साहब कासिराम जी को अनुयाई हैं और उनको मानते हैं, अगर अनुयाई हो तो अलग क्यों हो, तुम सब अपने अनुयाई हो, साहब कासिराम का कोई अनुयाई नहीं है, अगर साहब कासिराम जी के अनु माला चड़ाना किसी भी महाप उसने कभी यह नहीं सोचा कि उसके मनने के बाद उसके अनुयाई उसके नाम से अलगलग होके पूरे समाज को तहस नैस कर देंगे इसलिए अगर सच्छी सद्धाजली दैनी है अपने महाप पर उसको और 14 अप्रेल आरी यह बावस आपको तो एक शहर एक जगे एक समय और सारे लोग एक साथ मिलके उसको मनाएं और उसके बाद अगले संड़े को फिर अपने अपने महलों में जहां जहां उनको मनाना मनाएं पर इससे मैसिज जाना चाहिए कि सारा समाज एक है सारे लोग एक है हम सब अपने महाप पर उसका मरंदन और जरंदन एक मनाते हैं हमारे अंदर कोई मतवेद हो सकते हैं पर वैचारिक मतवेद नहीं हो सकते ये जो लोग कहते हैं कि जी विछारिक मत्वेद हैं अगर किसी का विछारिक मत्वेद है इसका मतलब वो आदमी दलाल है वो आदमी बदमास है क्यों बदमास है सबका विचार एक ही है कि जोड़ना है जब कोई दो आदमी दो संठन ये कहते हैं कि उनके विचारों में मतवेद है या दो व्यक्ति कहते हैं कि विचारों में मतवेद है तो उनका परसल होगा पर सामाजिक विचारों में मतवेद नहीं होता सामाजिक विचार सबका एक ही हो होता है अगर सामाजिक विचार में मतभेद है इसका मतलब वो आदमी हमारे समाज का नहीं है वो वमण समाज का है क्योंकि स्रमणों का विचार एक होना चाहिए और एक ही है यो महापुर्सों का है किसी का परसनल अलग हो सकता है कोई आदमी बैंगन खाए कोई आदमी अर्बी खाए कोई आदमी आलू खाए उसमें आलू बैंगन खाने का विचार अलग हो सकता है पर सामाजी करांती में और सामाजी बदला में किसी भी आदमी का विचार अलग नहीं हो सकता, उन सब के विचार एक हैं, महा पर उसकी जैनती आती है तो हम इस बात को बोलते हैं, क्योंकि ये महा पर उसके विचार पर नहीं चलते, ये महापरुस का फोटो लगा के अपने विचार पे चलते हैं और अलग अलग चलते हैं और लोगों को गुमरा करते हैं लोगों को इससे निकालना है क्योंकि समय जादा नहीं है अगर अभी नहीं निकाल पाए अभी नहीं बता पाए तो हालत वही होगी जो पुने के अंदर हुई थी जो पुरे के अंदर आगे हंडियार पीचे ज़ड़ू थी वो पूरे देस में दिखाई देगी इसलिए अगर वो रिपीट नहीं करनी है तो महापर उसके विचार पर चलना है महापर उसके विचार बताना है और इन नाटक वाजों को दलाल और धोगे वाजों को चाहें वीडियो बनाईए चाहें पोश्ट बनाईए इनकी हामेहा मत बनाईए इनके मीठे मत बनिये क्योंकि आज मेरी एक बहुत बड़े आदमी से बात हो रही थी और वो बहुत बड़ा आदमी अपने आपको बहुत बड़ा आदमी समझता है इसलिए हम उसे बड़ा आ आज को सचा आइन नहीं दिखाते क्योंकि बुद्ध जैसे व्यक्ति ने साफ कहा है कि अगर कोई गलत है तो गलत बात को कहना चाहिए और जो अच्छी बात है तो अच्छी बात को कहना चाहिए बावा साब ने भी गलत बात को गलत कहा है और सही बात को सही कहा है गलत बात को गलत कहना आलोचना नहीं होती आलोचना वो होती है जो सही बात को गलत कहता है उसको आलोचना बोलते हैं चुकि आदमी मीठे बने रहते हैं और बोलते नहीं है लोग सोचते हैं कि हम क्यों बुरा बने कोई और कर लेगा कोई और कर लेगा इसलिए गलत बातों को ढखते रहते हैं ये गलती हमसे भी हुई है हमने भी 20-25 साल में जहां जहां भी काम किया महां हमा जो गलतीयां देखी हमने वो गलतीयां देखी समझी वो तो जाना पर हमें लोगों को बताना चाहिए था अगर हम लोगों को बताते और उस समय हम किसी माध्य हमचा लोगों में पचार करते कि यह आदमी गलत है इसकी नियत गलत है यह दलाल है तो समाज आज इतने गड़े में नहीं जाता क्योंकि हम मीठे बने रहे हमने सोचा कि हम क्यों बुरे बने कोई और कर लेगा तो आज इस्तिती यह आ गई कि चाहें बुरे बने या ना बने पर हमारे सारे सारे अधिकार चले गए तो इसलिए गलत को तुर्ट रोकना चाहिए और सही को सही कहना चाहिए इसी को बावा साव अम्बेट करने का है एजिटेट एजिटेट का मतलब है कि जो गलत होता है उसके पिट्टी आपने विरोध करना है गलत के पिट्टी गलत मोलना है संगर्स का मतलब होता है कि जो जो चीज गलत है उसको कहना है उसको बताना है कि ये गलत है ये ठीक नहीं है इसी को एजिटेसन बोलते हैं जब कोई बच्चा जब उसके मन के वरुद कोई बात होती है तो वो एजिटेट करता है वो भी बच्चा चिलाता है कि ये मेरे मन के वरुद की बात है हम तो बड़े होने वाले हैं बुड़े होग अलगलग अपनी दियर मौंबती जलाता है अलगलग विचार रखता है वो महापुरस का विचार नहीं हो सकता वो उसका खुद का विचार है इसमें डिफरेंस चीखना चाहिए इसमें जानगे रखनी चाहिए और कहना चाहिए कि यह महापुरस का विचार नहीं है यह तेरा है और हम तेरे विचार पर नहीं चलेंगे हम अपने महापुरसों के विचार पर चलेंगे जिनका एक ही विचार है जुड़ेंगे जीतेंगे जो जो जुड़े है वो जीते हैं जहां जहां जुड़े हैं महापुरसों को नमन है बारबार नमन है और नमन करने का तरीका एक ही है संगंग नमामी संगंग नमामी संगंग नमामी मेरे इस वक्त तब वैसे अगर किसी को ठेश पहुची हो तो मैं संग से माफी मांगता हूँ संग मुझे बाफ करे संग मुझे बाफ करे संगंग नमामी संगंग नमामी संगंग नमामी